C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ के लिए इतिहास की पाठ्थे पुस्तक हमारे अतीत तीन भाग एक पाठ एक कैसे कब और कहां प्रिष्ट संख्या एक तारीखें कितनी महत्पून होती हैं एक वक्त था जब इतिहासकार तारीखों के जादू में ही खोई रहते थे कब किस राजा की ताजपोशी हुई कब कौन सा युद्ध हुआ इनी तारीखों पर गर्मा गर्म बहसें चलती थी आम समझ के हिसाब से इतिहास को तारीखों का प्रयाय माना जाता था आपने भी लोगों को ये कहते हुए सुना होगा इतिहास तो बहुत उबाओ है भाई बस तारीखें रटते चले जाओ क्या इतिहास के बारे में ये धारणा सही है इसमें कोई शक नहीं कि इतिहास अलग-अलग समय पर आने वाले बदलावों के बारे में ही होता है इसका संबंद इस बात से है कि अतीत में चीजें किस तरह की थी और उन में क्या बदलाव आई हैं जैसे ही हम अतीत और वर्तमान की तुलना करते हैं हम समय का जिक्र करने लगते हैं हम पहले और बाद में की बात करने लगते हैं। रोज मर्रा की जिंदगी में हम अपने आस-पास की चीजों पर हमेशा एतिहासिक सवाल नहीं उठाते हैं। हम चीजों को स्वाभाविक मान कर चलते हैं। मानो जो कुछ हमें दिख रहा है वो हमेशा से ऐसा ही रहा हूँ। लेकिन हम सब के सामने कभी-कभी अचमभे के क्षण आते हैं। कई बार हम उच्शुक हो जाते हैं और ऐसे सवाल पूछते हैं जो वाकई एतिहासिक होते हैं। किसी व्यक्ति को सड़क किनारे चाई के घूंट भरते देखकर आप इस बात पर हैरान हो सकते हैं कि चाई या कौफी पीने का चलन शुरू कब से हुआ होगा। रेल गाड़ी की खिड़की से बाहर जांकते हुए आपके जहन में ये सवाल उट सकता है कि रेलवे का निर्मान कब हुआ। रेल गाड़ी के आने से पहले लोग दूर दूर की यात्रा किस तरह कर पाते थे। सुभा सुभा अकबार पढ़ते हुए आप ये जानने के लिए उटसुक हो सकते हैं कि जिस जमाने में अकबार नहीं छपते थे उस समय लोगों को चीजों की जानकारी कैसे मिलती थी। प्रिष्ट एक पर चित्र है चित्र एक इसमें दिखाया गया है ब्राहमन ब्रिटेनिया को शास्त्र भेंट कर रहे हैं। जेम्स रेनेल द्वारा तैयार किये गए पहले नक्षे का आवरण चित्र 1782। रॉबर्ट क्लाइव ने रेनेल को हिंदुस्तान के नक्षे तैयार करने का काम सौपा था। भारत पर अंग्रेजों की विजय के समर्थक रेनेल को वर्चस्व स्थापित करने की प्रक्रिया में नक्षे तैयार करना बहुत महत्पून लगता था। इस तस्वीर में दिखाया गया है कि भारत के लोग स्वेच्छा पूर्वक अपने प्राचीन पवित्र ग्रंत ब्रिटिस सत्ता की प्रतीक ब्रिटेनिया को सौप रहे हैं, मानो वो उसे भारती संस्कृती की रक्षा के लिए आने का आग्रह कर रहे हूं। गतिविधी, चित्र एक पर गोर करें। ये चित्र किस प्रकार उपनिवेशवाद का बोध कराता है। भारत में लोगों ने अचानक एक दिन सुभा सवेरे चाई पीना शुरू नहीं कर दिया था। इसका स्वाद धीरे धीरे ही उनकी जबान पर चड़ा था। इस तरह की प्रक्रियाओं के लिए कोई स्पष्ट तिथी नहीं हो सकती। इसी तरह हम ब्रिटिश शासन की स्थापना के लिए भी कोई एक तिथी नहीं बता सकते। राश्ट्री आंदोलन किस दिन शुरू हुआ या अर्थ व्यवस्था या समाज में किस दिन बदलाव आए ये बताना भी संभब नहीं है। ये सारी चीजे एक लंबे समय में घट हुए होंगे। तो फिर लोग इतिहास को तारीखों से जोड कर क्यों देखते हैं। इस जुडाव की एक वज़ा है। एक समय था जब युद्ध और बड़ी-बड़ी घटनाओं के ब्योरों को ही इतिहास माना जाता था। ये इतिहास राजा महाराजाओं और उनकी नीति के बारे में होता था। इतिहास कार ये लिखते थे कि कौन से साल राजा को ताज पहनाया गया। किस साल उसका विवाह हुआ। किस साल उसके घर में बच्चा पैदा हुआ। कौन से साल उसने कौन सी लड़ाई लड़ी। वो कब मरा और उसके बाद कब कौन सा शासक गद् इस तरह की घटनाओं के लिए निश्चित तिथी बताई जा सकती है और इस तरह के इतिहासों में तिथियों का महत्व बना रहता है। जैसा कि पिछले दो साल की इतिहास की किताबों में आपने देखा है अब इतिहासकार बहुत सारे दूसरे मुद्दों और दूसरे सवालों के बारे में भी लिखने लगे हैं। वो इस बात पर ध्यान देते हैं कि लोग किस तरह अपनी रोजी रोटी चलाते थे, वो क्या पैदा करते थे और क्या खाते थे, शहर कैसे बने और बाजार किस तरह पहले, किस तरह रियासतें बनी, नए विचारपन पे और संस्कृती व समाज किस तरह बदले। चित्र दो, इसमें लिप्टन्स टी का विज्यापन दिखाया गया है। विज्यापनों से भी पसंद नापसंद तैह होती है। पुराने विज्यापनों से हमें ये समझने में मदद मिलती है कि नए उत्पादों के लिए बाजार किस तरह तयार हुए और किस तरह नए रूचियां चलन में आई। 1922 में लिप्टन चाय के लिए तयार किया गया ये विज्यापन इस बात की और संकेत करता है कि दुनिया भर के शाही लोग यही चाय पीते हैं। इस तस्वीर में पीछे की तरफ एक भारती महल दिखाई दे रहा है जबकि अगले हिस्से में ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया का तीसरा बेटा राजकुमार आर्थर घोडे पर बैठा हुआ है। राजकुमार आर्थर को ड्यूक आफ कनौट की पदवीदी गई थी। अगर हम नए मुद्दों पर ध्यान देने लगते हैं तो महत्पून तारीखें भी बदल जाती हैं। एक उदाहरन पर विचार कीजिए। भारत में ब्रिटिश इतिहासकारों ने जो इतिहास लिखे उनमें हर एक गवर्नर जनरल का शासनकाल महत्पून है। ये इतिहास प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स के शासन से शुरू होते थे और आखरी वाइस रॉय लॉर्ड माउंट बैटन के साथ खत्म होते थे। अलग-अलग अध्यायों में हम दूसरे गवर्नर जनरलों हेस्टिंग्स, वेलेजली, बैंटिंग, डलहॉजी, कैनिंग, लॉरेंस, लिटन, रिपन, कर्जन, हार्डिंग, इर्विन के बारे में भी पढ़ते हैं। इस इतिहास में गवर्नर जनरलों और वॉय सरायों का कभी ना खत्म होने वाला सिलसिला ही चाया रहता था। अलग-अलग अध्यायों का विशय बन जाता था। क्या हम इसी दोर के इतिहास को अलग धंग से नहीं लिख सकते हैं। ताके हर अध्याय में कुछ समन्जस से रहे। इसका मकसद कहानी को इस तरह सामने लाना होता है कि उसे आसानी से समझा जा सके और याद रखा जा सके। इस प्रक्रिया में हम सिर्फ उन घटनाओं पर जोर देते हैं जो उस कहानी को पीश करने में मददगार होती हैं। जो इतिहास गवर्नर जनरलों के जीवन के इर्दगिर्द चलता है उसमें भारतियों की गतिविधियां कोई माने नहीं रखती। उनके लिए वहाँ कोई जगा नहीं होती। तो फिर क्या किया जाए। जाहिर है हमें अपने इतिहास का एक अलग खाका बनाना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि अब तक जिन तिथियों को महत्व दिया जा रहा था वो महत्व पूर्ण नहीं रहेंगी। हमारे लिए नई तिथियां महत्व पूर्ण हो जाएंगी। इस प्रिष्ट पर चित्र दिखाया गया है चित्र तीन। इसमें दिखाया गया है वारेन हेस्टिंग्स 1773 में भारत के पहले गवर्नर जनरल बने। इतिहास की किताबों में गवर्नर जनरलों के कारनामों, जीवनियों में, उनकी गौरव गाथाओं और तस्वीरों में उनके भव्य व्यक्तित्व को उभारा जाता था प्रिष्ट संख्या तीन हम अवधियां कैसे तै करते हैं? 1817 में स्कॉटलेंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में A History of British India अर्थात बिटिश भारत का इतिहास नामक एक किताब लिखी इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और बिटिश इन तीन काल खंडों में बांटा था काल खंडों के इस निर्धारन को ज्यादतर लोगों ने मान भी लिया क्या आपको भारतीय इतिहास को समझने के इस तरीके में कोई समस्या दिखाई देती है इतिहास को हम अलग-अलग काल खंडों में बांटने की कोशिश क्यों करते हैं इसकी भी एक वजा है हम एक दौर की खास्यतों उसके केंद्रिय तत्वों को पकड़ने की कोशिश करते हैं इसलिए ऐसे शब्द महत्वण हो जाते हैं जिनके सहरे हम समय को बाढ़ते हैं ये शब्द अतीत के बारे में हमारे विचारों को दर्शादे हैं वो हमें बताते हैं कि एक अवधी से दूसरी अवधी के बीच आए बदलामों का क्या महत्व होता है गतिविधी अपनी मां या परिवार के किसी अन्य सदस्य से बात करके उनके जीवन के बारे में पता लगाए अब उनके जीवन को अलग अलग काल खंडों में बाटें और प्रतेक अवधी की महत्वपूर्ण घटनाओं की सूची बनाएं स्पष्ट करें कि आपने काल खंडों को किस तरह तै किया है मिल को लगता था कि सारे एशियाई समाज सभ्यता के मामले में योरोप से पीछे हैं इतिहास की उनकी समझदारी ये थी कि भारत में अंग्रेजों के आने से पहले यहां हिंदू और मुसल्मान तानाशाहूं का ही राज चलता था यहां चारों और केवल धार्मिक बैर, जातिगत बंधनों और अंध विश्वासों का ही बोल बाला था मिल की राए में ब्रिडिश शासन भारत को सभ्यता की राह पर ले जा सकता था इस काम के लिए जरूरी था कि भारत में यूरोपिय शिश्टाचार, कला, संस्थानों और कानूनों को लागू किया जाए मिल ने तो यहां तक सुझाव दिया था कि अंग्रीजों को भारत के सारे भू भाग पर कबज़ा कर लेना चाहिए ताकि भारती ये जनता को ज्ञान और सुखी जीवन प्रदान कि आजा सके उनका मानना था कि अंग्रेजों की मदद के बिना हिंदोस्तान प्रगति नहीं कर सकता प्रिष्ट संख्या चार इतिहास की इस धारणा में अंग्रेजी शासन प्रगती और सभ्यता का प्रतीक था अंग्रेजी शासन से पहले सारा अंधकार का दौर था क्या इस तरह की धारणा को स्विकार किया जा सकता है? क्या इतिहास के किसी दौर को हिंदू या मुसल्मान दौर कहा जा सकता है क्या इन सारे दौरों में कही तरह के धर्म एक साथ नहीं चलते थे किसी युग को केवल उस समय के शासकों के धर्म के हिसाब से तै करने की जरूरत क्या है अगर हम ऐसा करते हैं तो इसका मतलब ये कहना चाहते हैं कि औरों के जीवन और तौर तरीकों का कोई महत्व नहीं होता हमें याद रखना चाहिए कि प्राचीन भारत में सारे शासकों का भी एक धर्म नहीं होता था अंग्रेजों द्वारा सुझाय गए वर्गी करण से अलग हट कर इतिहासकार भारतिय इतिहास को आम तौर पर प्राचीन, मध्यकालीन तथा आधुने काल में बांट कर देखते हैं इस विभाजन की भी अपनी समस्याएं हैं इतिहास को इन खंडों में बांटने की ये समझ भी पश्चिम से आई है पश्चिम में आधुनिक काल को विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति और समानता जैसी आधुनिकता की ताकतों के विकास का युगमाना जाता है उनके लिए मध्यकालीन समाज वो समाज थे जहां आधुनिक समाज की ये विशीष्टाइन नहीं थी क्या हम अपने अध्यायन के लिए आधुनिक काल की इस अवधारना को बिना सोचे विचारे ऐसे ही अपना सकते हैं जैसे कि आप इस किताब को देखेंगे अंग्रेजों के शासन में लोगों के पास समानता, स्वतंतरता या मुक्ती नहीं थी नहीं ये आर्थिक विकास और प्रगती का दौर था बहुत सारे इतिहासकार इस युग को आपनिवेशिक युग कहते हैं आपनिवेशिक क्या होता है इस किताब में आप जानेंगे कि किस तरह अंग्रेजों ने हमारे देश को जीता और स्थानिय नवाबों और राजाओं को दबा कर अपना शासन स्थापित किया आप जानेंगे कि किस तरह उन्हों ने अर्थ विवस्था व समाज पर नियंतरन स्थापित किया अपने सारे खर्चों को निप्टाने के लिए राज़स्व वसूल किया अपनी जरूरत की चीजों को सस्ती कीमत पर खरीदा निर्यात के लिए महत्पून फसलों की खेती कराई और इन सारी कोशिशों के कारण क्या बदलाव आए आप ये भी जानेंगे कि ब्रिटिश शासन के कारण यहां की मूल्य मान्यताओं और पसंद नापसंद जीती रिवाज वत्तौर तरीकों में क्या बदलाव आए जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को आप निवेशी करण कहा जाता है लेकिन जल्दी ही आप ये समझ जाएंगे कि सारे वर्ग और समुह इन बदलावों को एक ही ढंक से अनुभव नहीं कर रहे थे इसलिए इस किताब को हमारे अतीत नाम दिया गया है हमारे अतीत यानि कई अतीतों पर केंद्रित प्रिष्ट संख्या पांच स्रोत एक ग्रिव विभाग को भीजी गई रिपोर्ट है सन 1946 में भारत की आपनिवेशिक सरकार शाही भारती नौसेना के जहाजों में सिपाहियों की बगावत को कुचलने का प्रयास कर रही थी उस समय विभिन बंदरगाहों से ग्रिव विभाग को जो रिपोर्टें मिल रही थी उनके कुछ नमूने इस प्रकार है बंबई इस बात का इंतजाम कर लिया गया है कि सेना जहाजों और दफ्तरों पर कवजा कर ले शाही नौसैनिक जहाज अभी भी बंदरगाह से बाहर ही है कराची 301 विद्रोहियों को गिरफतार कर लिया गया है कुछ अन्य संदेयास्पद विद्रोही भी गिरफतार किये गये है सारे दफ्तर सैनिक निगरानी में है विशाखा पटनम स्थिती पूरी तरह नियंत्रण में है और कहीं हिंसा नहीं हुई है जहाजों और प्रतिष्ठानों पर सैनिक गाड तैनात कर दिये गए है किसी परेशानी की उम्मीद नहीं है सिवाए इसके कि संभव है कुछ सिपाही काम पर ना आए हम किस तरह जानते हैं भारतिय इतिहास के पिछले 250 साल का इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार कौन से स्रोतों का इस्तिमाल करते हैं प्रशासन अभी लेख तैयार करता है अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किये गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्पून साधन होते हैं अंग्रेजों की मान्यता थी कि चीजों को लिखना बहुत महत्पून होता है उनके लिए हर निर्देश, हर योजना, नीतिगत फैसले, सहमती, जाच को साफ साफ लिखना जरूरी था ऐसा करने के बाद चीजों का अच्छी तरहा अध्ययन किया जा सकता था और उन पर वादविवाद किया जा सकता था इस समझदारी के चलते ग्यापन, टिपणी और प्रतिवेदन पर आधारित शासन की संस्कृती पैदा हुई अंग्रेजों को ये भी लगता था कि तमाम अहम दस्तावेजों और पत्रों को संभाल कर रखना जरूरी है लिहाज़ा उन्होंने सभी शासकिय संस्थानों में अभी लेख कक्ष भी बनवा दिये तहसील के दफ्तर, कलेक्टरेट, कमिशनर के दफ्तर, प्रांतीय सचीवालय, कचेहरी सब के अपने रिकॉर्ड रूम होते थे महत्पून दस्तावेजों को बचा कर रखने के लिए अभी लेखागार यानि आर्काइव और संग्रालय जैसे संस्थान भी बनाए गए उननिस्वी सदी की शुरुआत में प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ग्यापनों को आप आज भी अभी लेखागारों में देख सकते हैं वहाँ आप जिला अधिकारियों द्वारा तैयार किये गए नोट्स और रिपोर्ट पढ़ सकते हैं या उपर बैठे अफसरों द्वारा प्रांतिय अधिकारियों को भेजे गए निर्देश और सुझाव देख सकते हैं उननिस्वी सदी के शुरुवाती सालों में इन दस्तावेजों की सावधानी पूर्वक नकलें बनाई जाती थी उन्हें खुशनवीसी के माहिर लिखते थे खुशनवीसी या सुलेख नवीस ऐसी लोग होते हैं जो बहुत सुंदर धंग से चीजे लिखते हैं उननिस्वी सदी के मध्य तक छपाई तकनीक भी फैलने लगी थी इस तकनीक के सहारे अब प्रतेक सरकारी विभाग की कारवाईयों के दस्तावेजों की कई कई प्रतियां बनाई जाने लगी इस प्रिष्ट में चित्र दिखाया गया है चित्र चार इस चित्र में 1920 के दशक में बनाई गए भारतिय राश्ट्री अभिलेखागार का चित्र दिखाया गया है जब नई दिल्ली का निर्मान हुआ तो राश्ट्रिय संग्रालय और राश्ट्री अभिलेखागार दोनों ही वोईसरोय के निवास के नज़्दीक बनाए गए थे इससे पता चलता है कि अंग्रेजों की सोच में इन संस्थानों का कितना भारी महत्व था प्रिष्ट संख्या 6. सर्वेक्षन का बढ़ता महत्व आपनी वेशिक शासन के दोरान सर्वेक्षन का चलन भी महत्पून होता गया अंग्रेजों का विश्वास था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उसको सही ढंक से जानना जरूरी होता है 19. सदी की शुरूआत तक पूरे देश का नक्षा तयार करने के लिए बड़े बड़े सर्वेक्षन किये जाने लगे गावों में राजस्व सर्वेक्षन किये गए इन सर्वेक्षनों में धर्ती की सता, मिट्टी की गुणवत्ता, वहां मिलने वाले पेड़ पौधों और जीव जन्तूं तथा स्थानिय इतिहासों वो फसलों का पता लगाया जाता था अंग्रेजों की राए में किसी इलाखे का शासन चलाने के लिए इन सारी बातों को जानना जरूरी था 19. सदी के आखिर से हर दस साल में जन्गनना भी की जाने लगी जन्गनना के जरिये भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संक्या, उनकी जाती, इलाखे और व्यवसाय के बारे में जानकारियां इकठा की जाती थी इसके अलावा वानस्पतिक सर्वेक्षन, प्राणी व्यग्ज्यानिक सर्वेक्षन, पुरा तात्वी सर्वेक्षन, मानव शास्त्री सर्वेक्षन, वन सर्वेक्षन आदी कई दूसरे सर्वेक्षन भी किये जाते थे। इस प्रिष्ट में चित्र पांच दिखाया गया है। शरीफे का पौधा, सत्रह सो सत्र का दशक। अंग्रेजों द्वारा बनाए गए वानस्पतिक उध्यान और प्राकृतिक इतिहास के संग्रालेओं में विभिन पौधों के नमूने और उनसे संबंधित जानकारियां इक कि इस तरह की जानकारी किस तरह इकठी की जाती थी और इस से उपनिवेशवाद के बारे में क्या पता चलता है। होने वाले सारे उपकरणों को चित्र के अगले हिस्से में दिखाया गया है। चित्रकार इस परियोजना के वैज्ञानिक स्वरूप पर खास तोर से जोर देना चाहता है। चित्र साथ इसमें दिखाये गए हैं 1857 में विद्रो करते विद्रो ही। तस्वीरों को भी बहुत ध्यान से देखना चाहिए। उनसे हमें चित्रकार की सोच पता चलती है। 1857 के विद्रो के बाद अंग्रेजों द्वारा तयार की गई सचित्र पुस्तकों में ये तस्वीर कई जगा दिखाई देती है। इस तस्वीर के नीचे लिखा होता था बागी सिपाही लूट खसोट में लगे हुए हैं। अंग्रेजों की नजर में विद्रो ही जनता लालची, दुष्ट और बेरहम थी। इस विद्रो के बारे में आप अध्याय पाँच में जानेंगे। प्रिष्ट संख्या साथ अधिकरित रिकॉर्ड से क्या पता नहीं चलता। बचाए रखना चाहते थे। इन रिकॉर्ड से हमें ये समझने में हमेशा मदद नहीं मिलती कि देश के दूसरे लोग क्या महसूस करते थे। और उनकी कारवाईयों की क्या वज़ा थी। इन बातों को जानने के लिए हमें कहीं और देखना होगा। जब हम ऐसे दूसरे सुरोतों की तलाश में निकलते हैं तो उनकी भी कोई कमी नहीं रहती। लेकिन सरकारी रिकार्ड्स के मुकाबले उन्हें ढूनना जरा मुश्किल साबित होता है। इस लिहाद से लोगों की डाइरियां, तीर्थ यात्राओं और यात्रियों के संस्मरण, महत्पून लोगों की आत्मकताएं और स्थानी बाजारों में बिकने वाली लोकप्रिय पुस्तक पुस्तिकाएं महत्पून हो जाती हैं। जैसे जैसे छपाई की तकनीक फैली, अखबार छपने लगे और विभिन मुद्दों पर जनता में बहस भी होने लगी नेताओं और सुधारकों ने अपने विचारों को फैलाने के लिए लिखा कवियों और उपन्यासकारों ने अपनी भावनाओं को विक्त करने के लिए लिखा लेकिन ये सारे सोथ उन लोगों ने रचे हैं जो पढ़ना लिखना जानते थे इन से हम ये पता नहीं लगा सकते कि आदिवासी और किसान ख़दानों में काम करने वाले मजदूर या सड़कों पर जिंदगी गुजारने वाले गरीब किस तरह के अनुभवों से गुजर रहे थे अगर हम थोड़ी और कोशिश करें तो हम इस बारे में भी जान सकते हैं जैसे जैसे आप इस किताब में आगे बढ़ेंगे आपको ये बात समझ में आने लगेगी स्रोत दो इनसानों के खाने के लायक नहीं है अखबारों से देश के विभिन विभागों में चल रहे आन्दोलनों का पता चलता है यहां 1946 में हुई पुलिस की एक हरताल की खबर दी गई है दिल्ली में 2000 से ज्यादा पुलिस वालों ने ब्रिश्पतिवार सवेरे अपने कमवेतन और पुलिस लाइन्स बावर्ची खाने से आने वाले घटिया भोजन के खिलाफ खाना खाने से इंकार कर दिया जैसे जैसे ये खबर दूसरे पुलिस थानों तक पहुँची वहां भी पुलिस वालों ने खाने से इंकार कर दिया एक हरताली का कहना था पुलिस लाइन्स की रसोई से हमारे लिए जो खाना आता है वो कोई इनसान नहीं खा सकता हमें जो चपाती और दाल खानी पड़ती है उसे जानवर तक नहीं खा सकते हिंदुस्तान टाइम्स बाइस मार्च उन्निसो च्छे आलेस गतिविधी आपने स्रोत एक और दो के बारे में सुना क्या आपको प्रती वेदनों के स्वरूप में कोई फर्क दिखाई देता है बताएं कि आपको क्या फर्क लगता है प्रिष्ट संख्या आठ आईए कल्पना करें कल्पना कीजिये कि आप इतिहासकार हैं आप ये पता लगाना चाहते हैं कि आजादी मिलने के बाद एक दुर्गम आदिवासी इलाके की खेती में क्या बदलावाए हैं इन जानकारियों को ढूंडने के विभिन तरीकों की सूची बनाएं अभ्यास फिर सही याद करें प्रश्ट एक सही और गलत बताएं क जेम्स मिलने भारतिये इतिहास को हिंदू, मुस्लिम, इसाई तीन काल खंडों में बांट दिया था सरकारी दस्तावेजों से हमें ये समझने में मदद मिलती है कि आम लोग क्या सोचते हैं गर अंग्रेजों को लगता था कि सही तरह शासन चलाने के लिए सर्वेक्षन महत्पूर्ण होते हैं आईए विचार करें प्रश्ट दो जेम्स मिलने भारतिय इतिहास को जिस तरह काल खंडों में बांटा है उसमें क्या समस्याएं हैं प्रश्ट तीन अंग्रेजों ने सरकारी दस्तावेजों को किस तरह सुरक्षित रखा प्रश्ट चार इतिहासकार पुराने अखबारों से जो जानकारी जुटाते हैं, वो पुलिस की रिपोर्टों में उपलब्ध जानकारी से किस तरह अलग होती है। आईए करके देखें। प्रश्न पांच, क्या आप आज की दुनिया के कुछ सर्वेक्षनों का उदाहरन दे सकते हैं। सोच कर देखिए, कि खिलोना बनाने वाली कमपनियों को ये पता कैसे चलता है, कि बच्चे किन चीजों को ज्यादा पसंद करते हैं। या सरकार को ये कैसे पता चलता है कि स्कूलों में बच्चों की संख्या कितनी है। इतिहासकार ऐसे सर्वेक्षणों से क्या हासिल कर सकते हैं।